लगता है भारत के घोटालेबाजों ने घोटाले कर करके जनता के पैसे लूटने को अपनी लाइफ का मकसद बना लिया है और इस कड़ी में एक नया घोटाला जुड़ा है 4760 करोड़ रुपए का, जिसको किया है gtlinfra ने और ये एक Penny Stock है। हाल ही में सीबीआई ने एक केस दर्ज किया है जिसमें जीटीएल, बड़े बड़े बैंकर, बहुत बड़े बड़े डायरेक्टर्स, इन सब के खिलाफ मुकदमा लगा है कि इन्होंने 24 बैंक के 4760 करोड़ रुपए डकार लिए हैं। सीबीआई ने बताया कि इन सब ने मिलकर कुछ शेल कंपनियां बनाई जो कि gtlinfra को कंस्ट्रक्शन का सामान बेचती थी। शेल कंपनियां मतलब फेक कंपनियां जिनका कुछ एग्जिस्टेंस नहीं होता, सब नकली होता है, वही ना। हाँ, और सीबीआई ने पाया कि जीटीएल ने बिना कोई सामान लिए इन सब शेल कंपनीज को बहुत सारे पैसे भी दे दिए हैं इनवॉइस भर के। और इस Scam में आईसीआईसीआई बैंक के 650 करोड़ रुपए, बैंक ऑफ इंडिया के 467, केनरा बैंक के 412 करोड़ रुपए और बाकी 21 बैंक के 3231 करोड़ रुपए हवा हो गए। अब इस Scam से पर्दा तो उठ गया, लेकिन इसके अपराधी पकड़े जाएंगे या नहीं ये तो वक्त ही बताएगा और टाइम पे हम भी बता सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको a digital blogger को सब्सक्राइब करना पड़ेगा।